नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ चार हेल्दी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसको हम बनाने वाले हैं दिसानो अनस्वीटेंड पीनट बटर के साथ में, जो 100 परसेंट नेचुरल है। प्रोटीन की मात्रा इसमें भरपूर होती है, ये ग्लूटेन फ्री होता है। बहुत ही हेल्दी सा पीनट बटर है। इसके साथ में आपको एक रेसिपी बनाकर दिखाएंगे। साथ में हमने ये pasta सॉस लिया है, इससे हम बहुत ही हेल्दी हेल्दी सी pasta की रेसिपी आपको बनाना सिखाएंगे। साथ में मैंने ये दिसानो का एल्बो pasta लिया है, जो ड्यूरम व्हीट समोलिना pasta है, सूजी से बना हुआ है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो इसी का इस्तेमाल करके हम रेसिपी बनाने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम pasta बनाने के लिए सब्जियां कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे गाजर ले ली है, इसको हम इस तरीके से कट करके और सारी सब्जियों को बारीक करके लेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है अगारो का मिनी चॉपर, इससे सब्जियाँ जो है एकदम ही झटपट से बारीक हो जाती हैं। तो सारी सब्जियाँ हमें इसी तरीके से बिल्कुल अच्छे से बारीक करके ले लेनी है। तो यहाँ पे हमने गाजर को बिल्कुल अच्छे से बारीक कट कर लिया है। इसी के साथ में हम कर लेंगे जो हमने प्याज ली है इनको भी और शिमला मिर्ची है इनको भी इसी तरह का बारीक कट कर लेना है। उसके बाद में जो हमने टमाटर लिए हैं इसकी हम प्यूरी बना कर लेंगे। तो आज मैं जो pasta है आपको मिंट pasta की रेसिपी बता रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे टमाटर के साथ में थोड़ा सा पुदीना भी पीस कर लिया है। यहाँ पे हमने टमाटर और पुदीना को अच्छे से पीस कर ले लिया, इसको साइड में रखेंगे। और अगली तैयारी के लिए हमने गैस के ऊपर कुकर रख दिया है।
मैं यहाँ पे ले रही हूँ दिसानो का एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल। इस ऑयल को कोल्ड प्रेस मेथड से बनाया जाता है। ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है।
जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसके अंदर हम डालेंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ लहसुन आठ से दस कलियाँ, साथ में थोड़ी सी इसमें अदरक डाल लेंगे बारीक कटी हुई। इनको हल्का सा सोते करेंगे और उसके बाद में इसमें डालेंगे हम जो बाकी की सब्जियां हमारे पास बारीक कटी हुई। लहसुन में हल्का सा कलर आ गया है तो इसमें सबसे पहले प्याज डाल लेते हैं, साथ में थोड़ी सी शिमला मिर्ची और थोड़ी सी गाजर ऐड करेंगे। सब्जियां आप अपनी पसंद के अनुसार ऐड कर सकते हो, इसमें कॉर्न वगैरह भी आप ऐड कर सकते हो। सब्जियों को हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक भून कर लेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम हम फुल रखेंगे। जब आपको लगेगा सब्जियां ट्रांसपेरेंट हो गई है तो इसमें हमने जो टमाटर और पुदीना पीस कर रखा है उसका पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डालने के बाद में इसको भी अच्छे से भून कर लेंगे। उसके बाद में इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे यहाँ पे धनिया पाउडर। अब इन मसालों को इसके साथ में बिल्कुल अच्छे से मिलाते हुए अच्छे से भून कर लेंगे एक दो मिनट के लिए। उसके बाद में इसमें हम ऐड करेंगे यहाँ पे दिसानो का pasta सॉस। इससे pasta का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये मैंने दो चम्मच इसके अंदर pasta सॉस ऐड कर लिया है। इसको अच्छे से मिलाकर थोड़ी सी देर पकाएंगे। उसके बाद में डालेंगे हम यहाँ पे पानी। पानी की क्वांटिटी अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो इसके अनुसार डालें तो pasta बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार होगा। पहले हम कप से माप कर तीन कप पानी डाल लेते हैं। उसके बाद में हम pasta का माप भी सेम कप से करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो कप भरकर ले लेना है pasta, तीन कप पानी, एकदम ही परफेक्ट क्वांटिटी है। आप इसके अनुसार बनाना, pasta बेहद ही लाजवाब बनकर तैयार होगा। तो दो कप हमने इसके अंदर यहाँ पे pasta डाल दिया है।
इसको अच्छे से मिलाएंगे और साथ में यहाँ पे हम नमक भी इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। तो एक चम्मच इसके अंदर मैं नमक ऐड कर रही हूँ। नमक डालने के बाद में इसको बिल्कुल अच्छे से मिलाने के बाद में यहाँ पे ढक्कन लगाकर हम इसमें तीन विसल आने तक इसको पकाएंगे। अगर आप इसको खुला पकाना चाहते हैं तो खुला भी पका सकते हो, उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको, लेकिन इस तरीके से आप पकाएंगे तो pasta भी एकदम परफेक्ट पकेगा और ये जल्दी भी पककर तैयार हो जाएगा। तीन विसल आने के बाद में आप प्रेशर रिलीज करके इसको खोल सकते हो, एकदम ही परफेक्ट पकेगा जो pasta है वो। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ ये झटपट पककर तैयार हो गया है और बहुत ही बढ़िया बना है, एकदम बढ़िया सी खुशबू इसके अंदर से आ रही है। ऐसे ही इसको खाने का मन हो रहा है। तो अब इसको जल्दी से सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के बाद में ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया pasta हमारा बनकर तैयार हुआ है। अब अगली रेसिपी मैं आपके साथ करूँगी यहाँ पे banana shake की, जिसको हम बनाने वाले हैं पीनट बटर के साथ में। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनेगा। तो यहाँ पे हमने दो केले लिए हैं, उसको जार में काट कर डाल लिया है। अब दो चम्मच इसके अंदर डालेंगे हम यहाँ पे चोको स्प्रेड। आप इसकी जगह पे कोकोआ पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हो। और साथ में इसको और ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे हम इसमें दो से तीन चम्मच डाल रहे हैं दिसानो का अनस्वीटेंड पीनट बटर। पूरी तरह से नेचुरल होता है ये दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, ग्लूटेन फ्री होता है, प्रोटीन की मात्रा इसमें भरपूर होती है। तो आप इसको खा सकते हैं बिल्कुल आसानी से। और जितने भी इसके अंदर मैंने आपको प्रोडक्ट या फिर अप्लायंसेस दिखाए हैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। आप परचेज करना चाहते हैं तो वहाँ जाकर देखकर आप परचेज कर सकते हो। तो मैंने दो चम्मच फुल भर के डाल लिया है पीनट बटर। इसी के साथ में इसमें आधा लीटर हम दूध डाल लेंगे। और यहाँ पे हम इसके अंदर इसको हेल्दी बनाने के लिए शुगर वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, इसमें शहद डाल रहे हैं। तो तीन चार छोटे चम्मच इसमें डाल लेंगे शहद। अब इसका ढक्कन लगाकर इसको मिक्सर पे लगाकर इसको एक दो मिनट के लिए चर्न कर लेंगे। एक बार चलाएंगे मिक्सर को, फिर से एक बार रोक लेंगे बीच में, फिर से दोबारा चलाएंगे। इसी तरीके से हमें इसको अच्छे से चर्न करके लेना है। उसके बाद में ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्व करने के लिए सबसे पहले थोड़ा सा चॉकलेट सिरप के साथ में गिलास को डेकोरेट कर लेते हैं। उसके बाद में देखने में भी अच्छा लगेगा। और फिर हम इसको इस तरीके से सर्व करेंगे। ठंडा ठंडा हेल्दी और tasty peanut butter banana shake बनकर तैयार है। अगली रेसिपी है दोस्तों हमारा मखनी pasta. तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में एक लीटर पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही पानी गर्म होगा हम इसके अंदर डालेंगे एक छोटा चम्मच ऑयल और साथ में आधा छोटा चम्मच डालेंगे नमक। पानी में अच्छे से बॉईल आ गया है तो साथ के साथ इसके अंदर हम pasta भी ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे टाइम देखकर 11 मिनट तक हम pasta को पकाएंगे। उसके बाद में हम इसको चेक कर लेंगे pasta पका है या नहीं। तो यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट pasta जो है पककर तैयार हो चुका है। अब इसको हम फटाफट निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में, नहीं तो ये ओवर कुक हो जाएगा। ऊपर से एक छोटा चम्मच डालेंगे ऑयल, वन फोर्थ चम्मच इसके अंदर डालेंगे काली मिर्ची का पाउडर और आधा छोटा चम्मच इसमें डाल लेंगे यहाँ पे हम नमक।
इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे जिससे कि ये एक सार हो जाए। अब अगले प्रोसेस में हमने गैस के ऊपर कढ़ाई रख के दो छोटे चम्मच ऑयल डाल लिया है। जैसे ही ऑयल गर्म होगा इसके अंदर डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटी हुई अदरक। साथ में दो खड़ी लाल मिर्ची भी इसके अंदर ऐड करेंगे और बारीक कटी हुई प्याज यहाँ पे इसके अंदर ऐड कर देते हैं। साथ में मैंने थोड़े से काजू लिए हैं क्योंकि हम मखनी pasta बना रही हैं इसलिए। और साथ में मैंने दो टोमेटो इसमें पतले लंबे स्लाइस में कट किया है, ये डाले हैं इसके अंदर। इनको अच्छे से भुनने देंगे। उसके बाद में इसमें एक टीस्पून डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून डालेंगे धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून इसमें डालेंगे गरम मसाला। इनको अच्छे से मिलाकर थोड़ा सा पका लेते हैं और उसके बाद में इसमें हम डालेंगे आधा गिलास पानी। पानी डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको बॉईल आने तक पका लेंगे। जब इसमें अच्छा सा बॉईल आ जाएगा तो समझिए आप ये पक चुका है। यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, इसको ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे। अब सेम कढ़ाई में हमने बिल्कुल एक छोटा चम्मच ऑयल डाला है, उसमें हम सब्जियों को फ्राई करके लेंगे। तो यहाँ पे मैंने गाजर, शिमला मिर्ची दोनों सब्जियाँ डालकर इनको बिल्कुल हल्का सा फ्राई कर लेंगे ट्रांसपेरेंट होने तक। अब सेम कढ़ाई में हम थोड़ा सा बटर डालेंगे, यहाँ पे हम मखनी pasta बना रहे हैं इसलिए। और इसके अंदर डालेंगे हम एक टीस्पून मैदा। ज़्यादा मैदा का इस्तेमाल नहीं करना है, इसको बिल्कुल अच्छे से भून कर लेंगे धीमी धीमी आंच पर। उसके बाद में इसमें हमें ऐड करना है यहाँ पे दूध। यहाँ पे हमने ढाई सौ एम एल दूध का इस्तेमाल किया है, इसको अच्छे से मिला लेंगे। साथ में हम एक चीज़ क्यूब डाल देते हैं, ये प्रोसेस्ड चीज़ क्यूब है, एक चीज़ क्यूब का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है। इसको भी बिल्कुल अच्छे से इसके अंदर मिक्स करते हुए इसको पका लेंगे। उसके बाद में हमने जो टमाटर, काजू वगैरह जो पका कर रखे थे उसका हमने इस तरह का पेस्ट बना लिया है, वो भी इसके अंदर डाल लेंगे। साथ में जो हमने सब्जियां फ्राई करके रखी थी वो भी इसके अंदर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए एक दो मिनट पका लेंगे। साथ में एक टीस्पून इसमें मैंने कसूरी मेथी डाली है। मखनी pasta में इसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे सॉस बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो गया है। इसमें pasta ऐड कर लेते हैं। pasta ऐड करने के बाद में इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करते हुए हमें दो तीन मिनट पकाना है धीमी आंच पर। फिर ये pasta बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह से pasta बनाने के बाद में आप गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए, खाने में बेहद ही टेस्टी लगता है मखनी pasta. तो ये हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब अगली रेसिपी देख लेते हैं। अगली रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और दो छोटे चम्मच दिसानो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल डालेंगे। अब इसमें मैं आपको pasta दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पे दिसानो का एल्बो pasta इस्तेमाल किया है। दोस्तों बहुत ही हेल्दी pasta होता है, पूरी तरह से सूजी का बना हुआ होता है। तो मैंने यहाँ पे दो कप भरकर pasta ले लिया है। जैसे ही पानी में बॉईल आएगा pasta डाल देंगे इसमें बॉईल होने के लिए। और कुकिंग प्रोसेस जो है इस पे लिखा हुआ होता है ये कितने मिनट में पककर तैयार होगा। तो ये pasta जो है आठ मिनट में पककर तैयार हो जाता है, जो एल्बो pasta है ये।
पकने के बाद में फटाफट छलनी में निकालेंगे और इसके ऊपर से दो छोटे चम्मच ऑयल डालेंगे। साथ में यहाँ पे आधा नींबू का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ, आधा नींबू इसके ऊपर से पूरा रस डाल देंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अगले प्रोसेस के लिए हमने गैस के ऊपर कढ़ाई रखी है, उसमें डालेंगे हम थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा ऑयल, दोनों हाफ हाफ करके डालना है। जैसे ये गर्म होगा इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालकर इनको अच्छे से पका लेंगे। उसी के साथ में हम डाल देंगे यहाँ पे एक बारीक कटी हुई प्याज और साथ में मैंने शिमला मिर्ची और गाजर ली है। सब्जी आप अपनी पसंद के अनुसार ऐड कर सकते हो। इनको भी हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक पकाएंगे। उसके बाद में डाल देंगे इसमें हम दो बारीक पिसे हुए टोमेटो। तो यहाँ पे इसको डालने के बाद में बिल्कुल अच्छे से चलाते हुए इनको पका लेंगे। इसी के साथ में हम इसमें डालेंगे यहाँ पे आधा छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसी के साथ में इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक यानी एक छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे। साथ में तीन चार टेबल स्पून इसमें टोमेटो सॉस ऐड करेंगे। और ये हमारे पास चीज़ क्यूब है, तो यहाँ पे मैंने स्मॉल चीज़ क्यूब का इस्तेमाल किया है। उसको डालकर इनको अच्छे से पकने देते हैं। थोड़ी सी देर में आप देखेंगे अच्छे से पक चुका होगा। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और बॉईल आते ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे यहाँ पे pasta. बिल्कुल अच्छे से इसको मिला लेंगे। मिलाने के बाद में धीमी आंच पर दो मिनट पकाएंगे। उसके बाद में ये तैयार हो जाएगा। फिर हमें एक केक टिन ले लेना है, उसमें तेल से अच्छे से ग्रीस करेंगे। साथ में इसमें दो टेबल स्पून डालेंगे टोमेटो सॉस और थोड़ा सा इसके अंदर डालेंगे यहाँ पे हम प्रोसेस्ड या मोज़रेला चीज़। ऊपर से pasta डालेंगे, फिर से एक लेयर सॉस और चीज़ की लगाएंगे। उसके बाद में फिर से ऊपर से हम pasta डालकर इसमें ओरिगेनो, चिली फ्लेक्स और ये चीज़ें डालने के बाद में इसको अब हम बेक करेंगे यहाँ पे। तो उसके लिए मैं इसको ओवन में रख देती हूँ। 180 डिग्री पे इसको हमें लगभग 20 मिनट के लिए बेक करना है। उसके बाद में चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुका होगा, अच्छे से पक चुका होगा। तो यहाँ पे हमारा जो बेक्ड pasta है बनकर खाने के लिए तैयार है। आप भी इसको ज़रूर बनाना। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।